दोस्तों, अगर आप बिगिनर्स हैं और अभी अभी Option trading में आए हैं तो आज की वीडियो हम देखने वाले हैं कि हम watchlist में कॉल और पुट को कैसे ऐड कर सकते हैं, क्या कौन सा कॉल ठीक है, कौन सा पुट ठीक है, कौन सा हमारा मंथली कॉन्ट्रैक्ट है, कौन सा हमारा Weekly कॉन्ट्रैक्ट है, पुट को कैसे देखते हैं, कॉल को कैसे देखते हैं। अगर दोस्तों कुछ थोड़ा सा भी कन्फ्यूजन है तो ये वीडियो आप ही के लिए है, क्योंकि दोस्तों बिल्कुल बेसिक वीडियो होने वाला है। अगर आप बिगिनर्स हैं तो ही ये वीडियो आपके लिए बेनिफिट रहेगी, अदरवाइज़ आप स्किप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा कि ये मैंने अभी watchlist ओपन किया हुआ है, ये मैं Upstox वाली ऐप में दिखा रहा हूँ, बेसिकली फंडा एक ही है। तो यहाँ हम सबसे पहले देखते हैं क्या क्या watchlist में ऐड है। दोस्तों यहाँ निफ्टी बैंक का इंडेक्स ऐड है, जिसका प्राइस अभी ये फिलहाल उनतालीस हज़ार पाँच सौ छियालीस है, ठीक है। एंड bank nifty फ्यूचर का ये ऐड है सितंबर का, जिसका प्राइस अभी चल रहा है उनतालीस हज़ार छः सौ नौ का। तो दोस्तों बेसिकली क्या होता है कि दोनों में डिफरेंस हो सकता है इंडेक्स एंड फ्यूचर के प्राइस में, और साथ में इंडिया विक्स ऐड है, ठीक है। तो हम बात करते हैं कि हमें कैसे पता चलता है कि कौन सा राइट और मंथली कॉन्ट्रैक्ट है, कौन सा Weekly कॉन्ट्रैक्ट है, कौन सा कॉल है, कौन सा पुट है। सबसे पहले हम देख लेते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ ये लिखा हुआ है N S C twenty nine September दो हज़ार बाईस FUT, F U T FUT, FUT मतलब फ्यूचर होता है। तो बेसिकली यहाँ क्या है, ये उनतीस सितंबर का फ्यूचर है, ठीक है, ये मंथली फ्यूचर होते हैं, तो ये हमारा यहाँ ऐड है। और दोस्तों अगर आपको अक्टूबर का फ्यूचर ऐड करना है तो हम कैसे ऐड करेंगे वो देख लेते हैं। फ्यूचर में call and put नहीं होता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ हमें प्लस के निशान पर क्लिक करना है, then हम यहाँ लिखते हैं बैंक निफ्टी फ्यूचर। फ्यूचर अगर आपको लिखना है तो फुट लिख सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं जो भी फ्यूचर होंगे वो आपको यहाँ शो होने लगेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं तीन मंथ के ही फ्यूचर आपको दिखाई देंगे हमेशा। यहाँ देख सकते हैं सितंबर का फ्यूचर, अक्टूबर का फ्यूचर एंड नवंबर का फ्यूचर। तो तीन मंथ के ही आपके फ्यूचर यहाँ दिखाई देंगे। तो आप जो भी आपको ऐड करना है वो आप यहाँ ऐड कर सकते हैं, तीनों के ही प्राइस अलग-अलग होते हैं। तो चलिए हम अक्टूबर का ऐड करके देख लेते हैं। यहाँ मैंने अक्टूबर वाले पे क्लिक कर लिया, बैक करते हैं तो आप यहाँ देख सकते हैं ये हमारा अक्टूबर का हमारा फ्यूचर ऐड हो चुका है, जिसका प्राइस चल रहा है उनतालीस हज़ार सात सौ पिचासी। बेसिकली ये हमारे फ्यूचर हो गए, ठीक है। तो फ्यूचर को हम जहाँ पढ़ते हैं यहाँ आप लिख सकते हैं, देखिए यहाँ जो फ्यूचर होता है खाली मंथली होता है, मंथ का एक फ्यूचर होता है, ठीक है। अब जैसे twenty nine, twenty nine basically क्या है, ट्वेंटी नाइन दोस्तों ये एक्सपायरी डे है, मंथली एक्सपायरी, जिस दिन ये फ्यूचर एक्सपायर हो जाएगा उसके बाद नेक्स्ट मंथ का फ्यूचर काम करेगा। तो ये जो उनतीस तारीख आएगी उनतीस सितंबर को, ये फ्यूचर एक्सपायर हो जाएगा। फिर जो हमारे अगले दिन से फ्यूचर रहेंगे वो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। बेसिकली सितंबर का तो एक्सपायर हो गया, तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, दिसंबर का यहाँ ऐड हो जाएगा, ओके।
और यहाँ जो ये एक्सपायर होगा 27 अक्टूबर। बेसिकली यहाँ एक्सपायरी डे होती है, Weekly हो या मंथली हो। तो यहाँ हम अभी फ़िलहाल अक्टूबर का फ्यूचर डिलीट कर देते हैं, यहाँ से watchlist से हटा देते हैं, लॉन्ग प्रेस करके सिलेक्ट करके डिलीट, ठीक है। अब आते हैं हम कॉल पे। दोस्तों जैसे कि ये स्पॉट प्राइस है हमारा उनतालीस हज़ार पाँच सौ छियालीस, ठीक है। चाहे आप इसे मान लीजिए या इसे जो भी है, हम निफ्टी इंडेक्स को मानते हैं, तो जो हमारा एटीएम होगा या जो भी है उनतालीस हज़ार छः सौ की बात करते हैं हम यहाँ पर, ठीक है। उनतालीस हज़ार छः सौ का हमें कॉल ऐड करना है। दोस्तों थोड़ा ध्यान दीजिएगा जो बिगिनर्स हैं, सी सी बेसिकली हम जब लेते हैं जब मार्केट ऊपर जाता है। ऐसा नहीं कि आप मार्केट ऊपर जा रहे हो पुट लेके बैठ गए, किसी ने बोला उनतालीस हज़ार छः सौ में आप ट्रेडिंग कर लीजिए, कॉल देते रहते हैं बहुत लोग। तो बेसिकली आपको ये देखना है कि मार्केट ऊपर जा रहा है तो सी दिया है या पी दिया है, उसके अकॉर्डिंग आप ऐड कर सकते हैं। तो जैसे उनतालीस हज़ार छः सौ का सी हमें ऐड करना है Weekly, ये भी ध्यान दीजिए Weekly ऐड करना है या मंथली ऐड करना है, कोई भी हो सकता है। तो हम यहाँ Weekly की बात कर रहे हैं, तो Weekly कैसे ऐड करना है, हम दोबारा से यहाँ सर्च करते हैं, प्लस के निशान पे जाते हैं और हमें यहाँ उनतालीस छः सौ, उनतालीस छः सौ सबसे पहले मैं टाइप कर ले रहा हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हैं बैंक निफ्टी ऑटोमेटिक सर्च में दे रहा है ये। अगर फिर भी आपको कन्फ्यूजन है तो आप आगे भी टाइप कर सकते हैं बैंक निफ्टी ऐसे करके, ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना रहे। देखिए अब बैंक निफ्टी आ गया। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ उनतीस सितंबर का उनतालीस छः सौ का सी, देखो यहाँ सी दिख रहा है, एक सी दिख रहा है, एक पी दिख रहा है, दोनों में डिफरेंस अलग है। सेम डेट होंगी पर एक सी है एक पी है, दोनों में डिफरेंस देख लेना है। कहीं आप सी की जगह पी को ट्रेडिंग कर लें या पी को जगह आप सी में एंट्री कर लें। तो बेसिकली अगर आपको सी ऐड करना है तो सी पे क्लिक कीजिए पहले, ये जैसे मैं ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। ये हमारा उनतालीस हज़ार छः सौ का सी पहले ऐड हो गया। हम बैक चलते हैं, उसके बाद देखेंगे। अब आप यहाँ देख सकते हैं उनतालीस हज़ार छः सौ का सी यहाँ ऐड हो चुका है। यहाँ जो डेट लिखी हुई है उनतीस सितंबर 2022 को ये एक्सपायर हो जाएगा। बेसिकली अभी क्या है दोस्तों, मंथ एंड चल रहा है, तो जो मंथली कॉन्ट्रैक्ट है बेसिकली मंथली है, क्योंकि मंथ के एंड का है, जो लास्ट होता है मंथ का वो हमारा मंथली होता है, ठीक है। कई ऐप में अलग-अलग भी दिखा देते हैं कि Weekly कौन सा है, मंथली कौन सा है, वो भी वहाँ शो होता है। बेसिकली आप मानिए अगर मंथ के एंड का है तो वो आपका मंथली कॉन्ट्रैक्ट है लास्ट वाला। जैसे इस दिन के बाद का कोई कॉन्ट्रैक्ट आपको नहीं मिलेगा तो ये मंथली कॉन्ट्रैक्ट हुआ। पर अब जैसे कि जो एक्सपायरी डे आने वाला है उनतीस को ही है, तो ये दोनों ही हो गए Weekly एंड मंथली। तो हम अक्टूबर की एक्सपायरी का देखते हैं, इसमें आप कंफ्यूज हो जाएंगे तो मैं इसे डिलीट कर देता हूँ।
ठीक है, उनतालीस छः सौ हम अक्टूबर का लेते हैं अब, ठीक है, इन्हें छोड़ देते हैं। अभी आप यहाँ देखिए एक अक्टूबर का आपको यहाँ दिख रहा है, एक तेरह अक्टूबर का दिख रहा है, एक बीस अक्टूबर का दिख रहा है, एक सत्ताईस अक्टूबर का दिख रहा है। उसके नीचे अक्टूबर नहीं होगा। सत्ताईस अक्टूबर के बाद आप देख रहे हैं अक्टूबर नहीं है, बेसिकली ये यही वाले हैं। तो हम चारों के ऐड करते हैं। अक्टूबर का हम ये ऐड कर लेते हैं सी तेरह तारीख का, बाईस का और सत्ताईस का, तो हमारी कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी। ये मैं चारों ऐड कर लिए, बैक चलता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ हमने ऐड कर लिए हैं। अब आप यहाँ देखिए, पहले ये देखते हैं छः अक्टूबर 2022, इसका मतलब क्या है, ये Weekly कॉन्ट्रैक्ट है। जो पहला वीक आएगा उसकी एक्सपायरी है, छः तारीख को एक्सपायरी होगी। तो ये एक्सपायरी डे के हिसाब से हम देखेंगे, यहाँ सारे एक्सपायरी डे के हिसाब से हैं सारे, ठीक है। तो ये छः अक्टूबर को एक्सपायर हो जाएगा। ये Weekly कॉन्ट्रैक्ट है जो कि सी एच उनतालीस हज़ार छः सौ का सी। ऐसे ही उनतालीस छः सौ का ये तेरह तारीख का Weekly कॉन्ट्रैक्ट है, जो तेरह तारीख को एक्सपायर होगा उसका कॉन्ट्रैक्ट ये है। यहाँ इसका भी प्राइस नहीं दिखा रहा बीस अक्टूबर वाले का। एंड आप यहाँ देख सकते हैं ये जो है, जो लास्ट में बचा ये मंथली कॉन्ट्रैक्ट है। जब लास्ट वीक में आएगा तो Weekly और मंथली एक जैसा बिहेव करता है, जैसे ये वाला कर रहा था जो मैं अभी सितंबर का आपको बताया। तो ये मंथली कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है, इसका प्राइस ये चल रहा है। ऐसे ही अगर आपको पुट ऐड करने पहले मैं डिलीट कर लेता हूँ, प्रेस करता हूँ और यहाँ हम पुट को एंट्री करनी है, जैसे हमें चालीस हज़ार का पुट ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पी लिख के आएगा। अगर आपको कन्फ्यूजन है तो आप इस केस में ना पी भी लिख सकते हैं। पी आता है क्या? पी दोस्तों नहीं आ रहा, पी ई आ रहा है, ठीक है। अगर आपको कन्फ्यूजन है तो पी स्पेस देके पी लिख दीजिए तो आपको यहाँ दिख जाएगा। पर यहाँ देखिए पेज इंडिया भी आ गया, तो यहाँ बैंक निफ्टी पी पूरा लिखना होगा। छोड़िए, आप जैसे चालीस हज़ार सेलेक्ट करेंगे तो खाली बैंक निफ्टी का यहाँ आ रहा है। निफ्टी और बैंक निफ्टी अगर आपको सर्च करना है तो खाली अगर आप निफ्टी लिखेंगे तो निफ्टी आएगा, अगर बैंक निफ्टी लिखेंगे तो बैंक निफ्टी आएगा। तो यहाँ हम ऐड करते हैं, इसे ऐड करते हैं सितंबर का, और एक Weekly कॉन्ट्रैक्ट यहाँ का ऐड करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ आप देख रहे हैं पी लिखा है, ये भी पी लिखा है। बेसिकली ये पुट ऑप्शन है और ये जो आपकी एक्सपायरी डे है। तो जिन लोगों को कन्फ्यूजन है पी और सी में, थोड़ा ध्यान दीजिए, जो भी आप ऐड कर रहे हैं उसी के अकॉर्डिंग आपको ट्रेड करना है। और यहाँ इसका ये प्राइस है, ठीक है। ये फ्यूचर हो गया, ये पुट ऑप्शंस हो गए और ये एक्सपायरी डे हो गए जो भी हैं, Weekly मंथली।
ओके, तो इस तरीके से आप अपनी watchlist में पुट ऑप्शन ऐड कर सकते हैं और कॉल ऑप्शन ऐड कर सकते हैं, और फ्यूचर का मैंने आपको बता ही दिया। अगर आपको निफ्टी में देखना है तो निफ्टी का भी देख लेते हैं, मैंने अलग से watchlist बनाई हुई है। तो जैसे निफ्टी ये चल रहा है सत्रह हज़ार तीन सौ सत्ताईस, तो सत्रह हज़ार तीन सौ का अगर आपको कॉल ऐड करना है तो कैसे ऐड करना है, यहाँ प्लस पे जाना है, सत्रह तीन सौ निफ्टी, निफ्टी सर्च करना है दोस्तों। जब भी निफ्टी के आएंगे आप यहाँ देखिए निफ्टी आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ मैं कॉल ऐड कर लेता हूँ दोनों ही, मैंने छः अक्टूबर और उनतीस सितंबर दोनों का ऐड कर लिया। बैक करता हूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं ये हमारा उनतीस सितंबर दो हज़ार बाईस का सत्तर हज़ार तीन सौ का सी ऐड है, सी लिखा है लास्ट में, और इसकी वैल्यू है वन नाइन्टी फाइव। और ये हमारा छः अक्टूबर दो हज़ार बाईस का सत्तर हज़ार तीन सौ का सी, जिसकी वैल्यू इतनी है। दोस्तों कभी-कभी हम जल्दी भी ट्रेड करते हैं तो पी की जगह सी ऐड हो जाता है, ये भी गलती हो जाती है, तो सी पी हमें देखना है। और फ्यूचर ऐड करना है निफ्टी का, तो देखिए एक फ्यूचर यहाँ पहले से ऐड है उनतीस सितंबर दो हज़ार बाईस का, और अगर हमें अक्टूबर का करना है तो इसके लिए हमें क्या करना है, निफ्टी फुट लिखना है यहाँ पे, तो निफ्टी के फ्यूचर आ जाएंगे जिसका अक्टूबर का ऐड कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये अक्टूबर का फ्यूचर हमारा यहाँ ऐड हो चुका है, ये सितंबर का है। तो इस तरीके से आप simply put option, call option, future option add कर सकते हैं। तो दोस्तों जिन लोगों को कन्फ्यूजन था, जो बेसिक देखना चाहते थे कि हमें watchlist में कैसे ऐड करना है, कुछ लोगों की क्वेरी आ रही थी, तो ये हमने थोड़ा क्लियर करके बताया है। I hope आपको समझ में आया हो दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करना ना भूलें। अगर चैनल पर पहली बार आए तो इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।